हलो गाइज वेलकम यूर जैसा कि लास्ट एपिसोड में देखा था हमने पाई जॉकिंग यू सिटी में आ चुकी होती है और वहाँ पे अपने ग्रैंपा के बारे में जानकरी निकालने के लिए एक होटल के अंदर चली जाती है जब वह अंदर जाती है तभी वहाँ पे कु को देख लेता है कि वह उनकी बाते सुन रही है जिसमें की लास्ट में को दिखा जाता है बाइज आपना इसकी लिउस करने के बाद में उसके दोनों अक्रोट उसके दोनों घर के अंडों को लाट मार के चकना चूर कर दिया होता है अब देखते हैं आगे एपिसोड की खराब हो चुकी होती है उसको चिड़ा रही होती है और चिड़ाते हुए कहती है अगर तुम ऐसे धों जमाओगी तो तुमको ऐसी कीमत चुकानी पड़ेगी तुम्हें बार बार अपने अंडे फुड़वाने पड़ेंगे और दूसरे साइड में हमको बास के हालत दिख पकड़ो उसे पकड़ो वो कहां गई है जल्दी पकड़ो उसको देखने के बार में जो साथी होते सारे शॉक्ड हो जाते हैं और फिर मको दिखाते हैं उसके अंडों में इतना दर्द हो रहा होते हैं इतना दर्द हो तो उसके पसीने छुड़ गए होते हैं और तभी वो अपने उस महर को दिखाते हैं, मैं उसको बहुत दड़पाना चाहता हूँ, जल्दी करो, उसको पकड़ के लाओ, फिर दोस्तो सीन चेंज हो जाता है, और हमें कुछ समय बात का सीन दिखाया जाता है, और हमको दिखाते हैं, बाई जॉकिंग, यू सिटी के अंदर, भाग र आगे की तरफ, फिर खड़े होते हैं, और बाई जॉकिंग, उन सुल्जर को देखकर, फ्रस शॉक्ड हो जाती है, जब वो देखती हैं, और भाग कर उनकी तरफ जा रही होती है, वो भागते वे चिला रही होती है, मदद करो, कोई सीटी में मेरी हत्या करने की कोशिश कर प्लीज मेरी मदद करो, ये आवाज को सुनने के बाद, सोल्जर उसकी तरफ देख रहे होते हैं, तब ही हमको दिखाते हैं, वैसे चिलाते चिलाते हैं, सोल्जर के पास पहुँच जाती है, और उनके पास जाकर कहती है, ये बहुत अच्छा हुआ सर, आप लोग मुझे मि लड़की होती है, जिसका उन लोग कपले अपले फाल चुके होते हैं, और विचारी लड़की रो रही होते हैं, और वो सारे के सारे सोल्जर उस लड़की का फाइदा उठाने की कोशिश कर रहे होते हैं, तभी इसलिए उसके साथ जवजश्ची कर रहे होते हैं, जब सब्सक्राइब करने की कोई कोशिश कर रहा है इसलिए हमारा जजमेंट एकदम काम्याब रहना चाहिए ठीक है तो जाओ इसके साथ में और इसकी यह बास सुनने के बाद मुलूग हसरे होते हैं कि दोस्तों ठरकपन आप लोग देखी चुके हैं कितने कमी नहीं यह फिर वह चलो जान हम लोग चलते हैं हम लोग इंज्वाय करेंगे अपने कैप्टेन की यह बास सुनने के बार में जो दूसरा सोल्जर होता है वो हस्ते हुए कहता है शियोर क्यों नहीं हम मदद करेंगे और बाई जापिंग की तरफ देख रहा होता है बाई जापिंग उस लखी की इस तरह हालात को देखने के बाद में एकदम डर जाती शौक हो जाती है और शौक होने के बाद अपने मुँपे हाथ रखते हुए सोचती है ऐसा क्यों हो रहा है और गाइस हमको दिखाते हैं वो इतना डर जाती कि उसके पैर हांस सब कापने लगते हैं और वो धीरी-दीर इतने कमीनी लोग यहां कैसे हैं बाइज़ाओकिंग भागते-भागते यू सिटी के गलियों में आजाती है और वो अपने मन में सोचती है यह यू सिटी इस city की आत्मा तो बिल्कुन मर चुकी है ऐसा लगता है कि यह बिल्कुन प्रकाश हीन हो चुकी है और यही कहते हु को जोकि में नहीं डालना चाहिए था फिर गाइस हमको दिखाते हैं यूश्विटी के ऐसे हालात को देखने के बाद में बाइज आउकिंग बहुत ज़ादर रोने लगती है और रोते-रोते भागरी होती है और भागते हो अपने मन में सोचती है सच्चाए बिलकुन वैसी न निकल जाता है और उसका इतना पावरफुल होता है दोस्तों ही आर पार निकल जाता है जब दों होती है बहुत जोड़ा दर्द होता है बाइज आो कि वहीं पर उस दर्द में कृछार है और kan LED मन में सोचती है मुझे आने के चुनाव के उपर कीमध चुकानी होगी क्योंक को और साथ में ही रो रही होती है उसकी इस तरह के हाल को देखने के बाद में जो उसकी सबसे close friend होती यू लिंगर वो बाहर निकलती है और गाइस आज में पहली बर दिखाया जाता है यू लिंगर बाई-जॉकिंग की महबत में उसके बिना order दिये ऐसे बाहर निकल गई और स से जाल फेख देता है और चिल्ला के कहता है सीलींग वैप यू लिंगर इस वैप को देखके एक दिमतों शॉक हो जाती है और गाइस हमें दिखाते हैं जो सीलिंग वैप का कमाल होता है वो यह होता है कि जो भी हमनाइट ट्रांसवर्म ड्वीमन होता है वो दुबारा से अ और चिला के कहता है तुम चोटी लड़की कहां जा रही थी तुम फिर कहता है आपके पास भागने के लिए कोई जगा नहीं है इसकी चाल से चलने के अंदास से आप समझ गया हो यह कौन है अकर लड़के है तो फिल समझ में आ गया हो का जब घर के अंडे फूट जाते तो च की खुश करने की कोशिश करनी चाहिए आप भागने की कोशिश क्यूं कर रही है बाइजॉकिंग जिब देखती है वह बदमाश उसके पास आरहा है वह अपने उसी चोट में उठने की कोशिश करते हुए कहती है या मेरी अपनी गल्ती है मैं इस बात की हगदार हूँ और आज जो भी अन्त होगा मैं इसका इंतिजार कर रही हूं और दोस्तों हमें दिखाते हैं बाइजॉकिंग ये बूलने के साथ में बहुत ज़्यदा रोरी होती है और तभी रोते हुए कहती है लेकिन मेरे मरने के बाद में सेंट्रल इस्टेट से चैन बूजिन आएगा तुम आने के बाद में एक्टिंग करते हैं बोलता है और दोस्तों में दिखाया जाता है यू लिंगर के लात मारने के बाद में और जो परने टाइम पे कपड़े चलते थे उसका बेल्ट खोलता है और बेल्ट खोलते हुए कहता है अब तुम्हारे चैन वुजिन क्यों नहीं आ पाई जॉकिंग के तिम फोश उड़ जाते हैं वो शॉक्ड हो जाती है फिर में दिखाते हैं वो पलटता है और अपनी जीप चाटता है और कहता है अगर वो यहां पर नहीं आ रहा है तो मैं यह देखने जा रहा हूं कि मेरा समान जिस पर तुमने अंडे फोड़ दिये थे वो इसलायक है कि तुम्हारे साथ इस्तमाल करा जाए कि नहीं वो जैसे ही पलटके यह चीज करने वाला होता है तब यह उतने में कोई चिला के बोलता है अभे रुख जा बे यह क्या करने जा रहा है यह वास सुनने के बाद में वह जो बॉस होता है वो एक दिम शॉक्ड ह तरह हो तुकिसके हाल कितने बुरे दें वह जो फिर जो लड़की है वह मेरी प्रेमि.. और फिर उसी तरह हापते हुए अपने सर को उठा के कहता है वह पहले से ही अपना सबक चुकी है तो क्या तूम मेरे लिए उसे जाने दे सकते हो भून्श होता है चाला उसे तरफ और क्या तुम्हारे लिए फिर कहता है पहले ये बताओ तुम हो कौन चैन वुजिन उतनी देर में अपने आपको समाल लेता है और तभी हसते हुए कहता है ठीक है ठीक है बस मुझे पहले थोड़े सी सांस लेने दो तब बताता हूं मैं अपने बारे में फिर मैं थोड़े देर बात का सीन दिखाया जाता है चैन वुजिन अपने ट्रू फॉर्म में आ चुका था सांस लेने के बाद में और वो अपनी उंगलियों को चटकाते हुए कहता है तुमारे पास बहुत समय होगा मैं तुम्हें बता दूगा मैं कौन हूं और तभी गाइस हमें दिखाते हैं चै और यहां आपको एपिसोड देखने में मज़ाया है तो फ्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेर करें और मुझे बताएं आपको एपिसोड देखने में कैसा लगा thank you for watching my video love you all